Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है brilliant computer education के चैनल पर। तो आज हम लोग लेकर के आए हैं बेसिक कोर्स का चैप्टर थ्री। चैप्टर थ्री अभी तक के जी एफ का चैप्टर थ्री भी नहीं आया है, हम लोग बेसिक कोर्स का चैप्टर थ्री लेके आगे लेकर के आ गए हैं। तो चलिए देखते हैं चैप्टर थ्री के अंदर नया फोल्डर कैसे बनाते हैं। अगर नया फोल्डर के अंदर अपना निजी चीज यानी कि पर्सनल चीज कोई रखे हुए हैं, गलती से डिलीट हो जाए तो उसको वापस कैसे लेके आते हैं। तो चलिए आज हम लोग सीखते हैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन की ओर। हेलो दोस्तों, तो आ गए हम लोग कंप्यूटर स्क्रीन पर और आज हम लोग जान लेते हैं कि डेस्कटॉप पर नया फोल्डर कैसे बनाते हैं। तो नया फोल्डर बनाने के लिए आपको कहीं भी खाली जगह ब्लैंक एरिया पर राइट क्लिक करना है, माउस का राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको न्यू दिख रहा होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको न्यू न्यू के अंदर यहाँ पर सामने में दिखेगा फोल्डर। फोल्डर पर क्लिक करते ही फोल्डर पर क्लिक करते ही आपके यहाँ पर नया फोल्डर बन जाएगा। बाहर क्लिक करिए, New Folder नाम से सेव हो जाएगा। फिर राइट क्लिक करना है, फिर न्यू में आना है और न्यू के सामने फोल्डर पर क्लिक करना है। सामने सामने आना है, घूम के नहीं आना है। अगर आप थोड़ा घूम के ऐस मौज करते हुए आते हैं तब तक देर हो जाएगी, ट्रेन छूट जाएगी। इसीलिए आना है तो डायरेक्टली आना है, तेज से आना है। अगर आप घूम घूम के आते हैं, टूर करते हुए आते हैं तो स्पीड में आइए, स्पीड में। अगर आप स्पीड में आइएगा तो ट्रेन पकड़ लीजिएगा, मतलब फोल्डर पे क्लिक हो जाएगा। अगर आप धीरे धीरे चलते हैं तो इसके सामने सामने आइएगा और फोल्डर पे क्लिक कर दीजिएगा तो New Folder पहले बन गया है और यहाँ पर New Folder टू नाम से फिर दोबारा बन गया आपका, है कि नहीं है। तो ये था आपका माउस से New Folder बनाना। जी हाँ दोस्तों, अगर वही अगर शॉर्टकट की कीबोर्ड के द्वारा नया फोल्डर बनाना हो तो कैसे बनाएंगे? कीबोर्ड के द्वारा नया फोल्डर बनाने के लिए आपको करना क्या है, कंट्रोल दबाना है और शिफ्ट दबाना है। कंट्रोल शिफ्ट दोनों को होल्ड करके रखना है। कंट्रोल शिफ्ट दबा दिए और New Folder का पहला अक्षर एन होता है तो एन दबा देंगे। New Folder थ्री नाम से बन गया, क्योंकि पहले new folder new folder new folder two new folder three बन गया। कंट्रोल शिफ्ट दबाइए, एन दबाइए, एंटर करते जाइए, कंट्रोल शिफ्ट एन एंटर करिए, कंट्रोल शिफ्ट एन। तो जितना मर्जी उतना आप फास्ट में New Folder बना सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट दबाना है और एन दबाना है और एंटर करते जाना है। तो एंटर करने पर नया फोल्डर बनता जाएगा और वो अपने मन से नया फोल्डर का नाम देते जाएगा, new folder, new folder two three four, है ना। अगर आप चाहते हैं कि नया फोल्डर बनाने के बाद उसका नाम को चेंज कर दें, तो जिस फोल्डर का नाम चेंज करना है, जैसे कि मुझे New Folder का नाम चेंज करना है, तो उसके ऊपर पहले क्लिक करेंगे, उसके ऊपर पहले क्लिक करेंगे, फिर उसी के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और आपको नीचे जब आएगा नीचे तो आपको नीचे मिलेगा रीनेम, रीनेम मिलेगा। रीनेम रीनेम में रीनेम पर क्लिक करते ही उसमें कर्सर अपने आप आ जाएगा। वो अभी सेलेक्ट है। आप क्या करेंगे, उसका नाम बदल देंगे, जैसे कि नाम रख दिए ए बी सी डी, नाम ए बी सी डी हो गया। बाहर क्लिक कर दीजिए, ए बी सी नाम से फोल्डर बन गया। तो रीनेम का भी तीन तरीका है, और भी तरीका हो सकते हैं, लेकिन जो ज्यादा यूज में आते हैं ना वो तीन तरीका है।
पहला तरीका, राइट क्लिक करेंगे और रीनेम में आ जाएंगे, रीनेम में आ जाएंगे, है कि नहीं है। और दूसरा तरीका जो है, इस फोल्डर के ऊपर पहले क्लिक करेंगे और फिर दोबारा क्लिक करेंगे, फास्ट में नहीं, धीरे धीरे स्लोली स्लोली क्लिक करेंगे। अगर आप फास्ट में क्लिक करेंगे उस पर डबल क्लिक तो फोल्डर ओपन हो जाएगा, लेकिन मुझे फोल्डर तो ओपन करना नहीं है, फोल्डर का नाम बदलना है, तो उस पर क्या करेंगे, आराम आराम से दो बार क्लिक कर देंगे, उसमें कर्सर आ जाएगा, नाम जो भी देना हो नाम दे दीजिए और एंटर कर दीजिए, है कि नहीं है। एक तरीका और देख लीजिए, इसमें पहले क्लिक करेंगे और कीबोर्ड के द्वारा फंक्शन की में जो एफ टू है, एफ टू, एफ टू से रीनेम होता है, तो एफ टू दबाइएगा फंक्शन की से, तो अपने आप उसमें कर्सर आ जाएगा, है कि नहीं है। फिर नाम बदल दीजिए, जो भी देना हो, A B C D E F G, जो भी नाम देना अपना आप नाम दे दीजिए, इधर से नाम दे दीजिए, समझिए दोस्तों। फिर इसमें क्लिक करेंगे, माउस कर्सर है कहीं और माउस कर्सर है, कीबोर्ड द्वारा आप क्या करेंगे, एफ टू करेंगे, एफ टू, एफ टू दबाते ही अपने आप उसमें कर्सर आ जाएगा। अब जो भी नाम देना हो उसमें नाम दे सकते हैं जी दोस्तों। एंटर करते ही आपका फोल्डर का नाम चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से आप फोल्डर को बना भी सकते हैं और उसका नाम तुरंत जो जो मर्जी रखना हो वो रख सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि एक फोल्डर के अंदर दूसरे फोल्डर को कैसे रखें। हम चाहते हैं कि गुड फोल्डर के अंदर जितने फोल्डर बनाए सभी फोल्डर गुड फोल्डर के अंदर आ जाए। तो क्या करेंगे, इस सभी फोल्डर को क्लिक करते हुए सेलेक्ट करेंगे और इसको माउस का क्लिक करते हुए इसके अंदर लाके छोड़ देंगे। जब तक कि मूव टू लिखा हुआ नहीं दिखा दे तो छोड़ेंगे नहीं। उसमें क्लिक छोड़ दीजिए, जितने फोल्डर आप सेलेक्ट किए सभी कहाँ पर आ गया, गुड के अंदर आ गया। इस दोनों को भी देना है, दोनों को भी सेलेक्ट कर लीजिए क्लिक करते हुए और उसमें ले जाकर के मूव टू छोड़ दीजिए। अब इस फोल्डर को ओपन करना है, तो किसी भी फोल्डर को, किसी भी आइकन को ओपन करने का तीन तरीका। पहला, इस पर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहां से ओपन कर लेंगे। जी दोस्तों, यहां से ओपन कर लेंगे। दूसरा तरीका, इसमें सिंगल क्लिक करेंगे और कीबोर्ड के द्वारा एंटर की कर देंगे, ओपन हो जाएगा। इसको यहां से क्लोज कर दीजिए। तीसरा जो सबसे बेस्ट और सबसे आसान है, जी हाँ दोस्तों, किसी भी आइकन को ओपन करना हो तो इस पर डबल क्लिक करिए, फास्ट में डबल क्लिक कर दीजिए तो आपका वो आइकन फोल्डर ओपन हो जाएगा। चाहे कोई भी वीडियो ऑडियो जो भी बजाना हो उसमें क्लिक कर दीजिए, डबल क्लिक कर दीजिए, फास्ट में ओपन हो जाएगा। इसको क्लोज कर दिए। अब हमें इस फोल्डर के अंदर जितने फोल्डर डाले हैं वो सभी फोल्डर को बाहर निकालना है। तो इस फोल्डर को ओपन करने के लिए डबल क्लिक कर लेंगे और क्या करेंगे, इस विंडो का साइज छोटा कर देंगे। तो विंडो का साइज छोटा करने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ आपको रिस्टोर डाउन है कि नहीं है, तो इसको थोड़ा देख लीजिए, यहाँ पर इसको रिस्टोर डाउन लिखा हुआ है। इस पर क्लिक करते ही आपका विंडो क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। तो फिर इसको जिसको बाहर निकालना सेलेक्ट कर लीजिए और क्लिक करते हुए बाहर लाके छोड़ दीजिए, है ना, इसको क्लोज कर दीजिए, है ना। जैसे पहले था वैसे फिर से दोबारा आ गया। फिर डालना हो तो फिर सेलेक्ट अभी है ही, क्लिक करते हुए फिर इसके अंदर लाकर छोड़ दीजिए, फिर दोबारा चला जाएगा। तो इस तरह से आप बाहर भी निकल सकते हैं और किसी फोल्डर के अंदर फोल्डर को भी रख सकते हैं। और मान लीजिए इस फोल्डर को ओपन कर लीजिए और इसी फोल्डर के अंदर यहाँ पर एक और फोल्डर बनाना हो तब क्या करेंगे, जो तरीका पहले अपनाए थे वही तरीका अभी अपनाएंगे। कंट्रोल दबाएंगे, शिफ्ट दबाएंगे और साथ में एन दबा देंगे, नया फोल्डर बन गया, New Folder एंटर कर दिए, नया फोल्डर सेव हो गया। तो इस तरीके से आप कहीं भी किसी भी जगह पर New Folder बना सकते हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि किसी भी फोल्डर को डिलीट कैसे करते हैं, और गलती से मान लीजिए डिलीट करना था किसी और को, हो गया कोई और, तो वापस लाना हो तो वापस कैसे लाते हैं, वो सब हम देख लेते हैं। तो डिलीट करना हो तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहां से आकर के डिलीट कर देंगे। जी हाँ, यहाँ पर आकर डिलीट कर देंगे। ठीक है, एक तरीका ये हो गया आपका। दूसरा तरीका जो है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और कीबोर्ड से डिलीट बटन दबा देंगे, डिलीट हो जाएगा। दोबारा लाना हो तो आप कंट्रोल जेड अंडू कर दीजिए। अंडू करने का शॉर्टकट कंट्रोल प्लस जेड होता है, या नहीं तो राइट क्लिक करके भी इसको आप वो अंडू डिलीट कर सकते हैं। अंडू डिलीट यहाँ पर दिख रहा है आपको, अंडू डिलीट कर सकते हैं, तो फिर दोबारा से वापस आ जाएगा। और अंडू कब तक काम करेगा, वापस कब तक आएगा, जब तक सिस्टम ऑन है। अब मान लीजिए डिलीट कर दिए, आपके ध्यान में रहा नहीं, सिस्टम बंद करके चले गए, अगले दिन फिर सिस्टम को ऑन किए और तब याद आया कि जा मेरा फोल्डर क्या हुआ, तो अब क्या करिएगा, तब अंडू करिएगा। तब अंडू काम ही नहीं करेगा, क्योंकि अंडू कट कॉपी जो भी करते हैं वो सब रैम में सेव रहता है। रैम में सेव हुआ चीज कब तक रहता है, जब तक सिस्टम ऑन है तब तक रहेगा, सिस्टम बंद डाटा खत्म। तो सिस्टम ऑन करने के बाद अगर आपको याद आता है कि वो गलती से डिलीट हो गया तो कैसे वापस लाएंगे। सपोज that कि ये फोल्डर जो है ना गुड, ये फोल्डर जो है गुड जो है, इसको आप डिलीट कर दिए, कीबोर्ड से इसको डिलीट कर दिए। जी हाँ दोस्तों, डिलीट कर दिए। अब डिलीट जो कर दिए हैं इसको वापस लाना हो तो कैसे वापस लाएंगे। वापस लाने के लिए आपको कंप्यूटर के अंदर रिसाइकल बिन नाम का एक आइकन मिलता है, रिसाइकल बिन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप सबको दिख रहा होगा रिसाइकल बिन, गौर से देख लीजिए इसको, इसका शकल पहचान लीजिए ताकि कहीं भी देखें तो आपको याद आ जाए, अच्छा यही है वो कचरा का डब्बा जहां पर सभी फेंके हुए चीज इकट्ठा जमा हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो जब कभी आप किसी चीज को डिलीट करते हैं तो सभी यहाँ पर आकर के यहाँ पर आकर के इकट्ठा जमा हो जाते हैं। नॉर्मल डिलीट करते हैं तब, अगर उसको परमानेंटली डिलीट कर दिए, क्योंकि नॉर्मल डिलीट करिएगा तो वहां पर रहेगा, अब परमानेंटली कर दीजिएगा तो तो परमानेंटली हो गया, यहाँ पर भी नहीं, कहीं नहीं मिलेगा आपको वो चीज, इसलिए ध्यान रखना है। तो जो भी चीज आप डिलीट करते हो कहाँ रहता है, रिसाइकल बिन के अंदर। तो इस फोल्डर को हम लोग ओपन कर लेते हैं, इस आइकन को हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो इस पर डबल क्लिक करते ही आप जितने भी चीज डिलीट किए होंगे वो सभी चीज आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो इसके अंदर जो आप डिलीट किए हैं उसका नाम तो याद होगा ना, तो उसको यहाँ पर देख लेंगे, गुड। जैसे यहाँ पर देखिए, जिसको हम डिलीट किए थे ना वो यहाँ पर दिख रहा है, गुड नाम से दिख रहा है। इसको वापस निकालना हो या फिर इसको वापस निकालना हो, जिसको भी वापस निकालना हो उसके वापस निकालना का वापस निकालने का भी दो तीन तरीका है। पहला ये, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ मिलेगा Restore कर देंगे। दूसरा ये, इसको डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेंगे और यहाँ पर यहाँ से Restore कर देंगे। और तीसरा जो है, आपको ऑप्शन में दिया गया है कि जिसको वापस निकालना है उस पर क्लिक करिए, और यहाँ पर दिया हुआ ऊपर देखिए, ऊपर यहाँ पर ऊपर दे रखा है आपको, यहाँ पर ऊपर दे रखा है रिस्टोर ऑल आइटम या फिर restore the selected item. Single निकालना है तो सिलेक्टेड आइटम, और सभी को निकालना है तो रिस्टोर ऑल आइटम कर देंगे। तो सबसे आसान जो है वापस निकालने का, वापस ले जाने का, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से रिस्टोर कर देंगे, रिस्टोर पर क्लिक कर देंगे तो आपके जो फोल्डर डिलीट हुए थे, फाइल डिलीट हुए थे, वो वापस से, इसको बंद कीजिए, वो वापस से जहां पर था वहीं पर आपको दिखाई देंगे गुड नाम से। तो जिस चीज को आप डिलीट करते हैं वो सभी चीज कहां पर होते हैं, रिसाइकल बिन के अंदर। इस पर डबल क्लिक करेंगे, जो चीज आप डिलीट किए हैं वो सब यहां पर देख लेंगे, जिसको बाहर निकालना है उसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहां पर रिस्टोर करके वापस निकाल लेंगे। तो हम लोग जान गए कि कैसे फोल्डर बनाते हैं, कैसे डिलीट करते हैं, कैसे वापस लाते हैं। रुकिए रुकिए रुकिए, अरे चाय नाश्ता का भी इंतजाम है, वो तो करते जाइए। क्या दोस्तों, अपना फायदा हो गया चल दिए, मेरा फायदा के बारे में कुछ ना सोचे। अरे लाइक तो ठोकिए, सब्सक्राइब भी ठोक दीजिए। लाइक सब्सक्राइब कर दिए हैं तो अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलिए। अगर शेयर भी कर दिए हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया। तो हम लोग इंतजार करते हैं नेक्स्ट वीडियो की।